हे गाइस, कैसे हैं आप? गाइस, आपने कभी सोचा है कि आप पूरे दिन की थकान के बाद जब घर वापस लौटते हैं तो घर में एक प्यारा सा क्यूट सा पप्पी आपके साथ खेलने के लिए आपका वेट कर रहा होता है और उसे देखकर आपके पूरे दिन की थकान यूँ मिनटों में गायब हो जाती है। बट गाइस, मैंने देखा है कि कुछ लोग pets को पाल तो लेते हैं बट वो उनके साथ बिल्कुल भी अच्छा बिहेव नहीं करते हैं, उन्हें ज़रा सा भी प्यार नहीं करते हैं और जहाँ तक कि ज़रा ज़रा सी बातों पर उनको डांटते हैं और मारते हैं और ऐसा करके उन्हें ये लगता है कि वो अपने pets को मैनर सिखा रहे हैं, जबकि वो खुद नहीं जानते हैं कि वो ऐसा करके अपने pets को और ज़्यादा aggressive बना रहे हैं। क्योंकि डांटने और मारने से अच्छा है कि आप अपने pets, अगर आपका पेट कोई भी गलती करता है तो आप उसे डांटने और मारने की बजाय उसे प्यार से समझाइए। जब आप ऐसा करेंगे तो आपका पेट आपकी बात समझ जाएगा और वो आपके साथ और वो ऐसी mistake कभी दोबारा नहीं करेगा। क्योंकि ये मेरे खुद का एक्सपीरियंस है, मेरे पास भी pets हैं और मैं गलती करने पर मैं उन्हें कभी मारती नहीं हूँ, बल्कि उन्हें प्यार से समझाती हूँ। अपने pets के साथ हमें हमेशा अच्छा बिहेव करना चाहिए, उनको कोई भी बात डांट के या मार के नहीं समझानी चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हमारा पेट कोई भी हमारा नुकसान कर देता है तो हम उस पर aggressive हो जाते हैं और उसको मारने लगते हैं। ये बात बिल्कुल गलत है। आप उनके साथ एक बच्चे की तरह पेश आइए, उन्हें प्यार से समझाइए। कई बार गलती हो जाती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप उसके साथ रूड बिहेव करें, आप उसे मारें पीटें। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जो हमारे pets को बिल्कुल भी पसंद नहीं होती हैं और अगर आप इन बातों को हमेशा ध्यान में रखेंगे तो मेक श्योर आपके pets आपसे कभी भी aggressive नहीं होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके pets को ग्रूमिंग की ज़रूरत हो तो ही ग्रूमिंग करें और अगर उन्हें ग्रूमिंग पसंद नहीं होती तो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर pets को ग्रूमिंग पसंद हो।
सो फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको एक बात और क्लियर करना चाहूँगी कि जब भी हमारे pets भूखे होते हैं तो वो आपका ध्यान अपनी ओर खींचने के लिए आपको परेशान करेंगे। तो अगर आपके pets भी ऐसा करते हैं तो तुरंत समझ लीजिए कि वो भूखा है और उसके इस इशारे को कभी इग्नोर मत कीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप pets के ओनर हैं तो कभी भी आप अपने pets को डराएं नहीं और उन्हें कभी भी थप्पड़ ना दिखाएं, क्योंकि ऐसा करने से ना तो वो आपकी बात सुनेंगे और वो आपसे हमेशा के लिए वो आपके दुश्मन बन जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये थी पेट से जुड़ी कुछ ऐसी बातें कि अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके pets आपसे कभी aggressive नहीं होंगे और ना ही वो आपसे कभी दूर जाएंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर बिल्कुल भी करना ना भूलें और साथ ही साथ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे एक नए टॉपिक और एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।